हेलो फ्रेंड्स मैसल गुर्दीव और वेलकम टू एडवांस अगरिकल्चर क्लासस तुड़े इन इस लेक्चर वी विल डिसकस अबाउट सम आईसे आवार्ड्स विचार गिवन इन अगरिकल्चर इन 2016 आज हम इस लेक्चर में कुछ आईसे एयार दोवारा दिये गए आवा इस आईसे आर चैलेंज अवार्ड 2016 यह कौन यह क्यों दिया गया फॉर एनी इमेडियेट और लॉंग स्टेंडिंग प्रॉब्लम और लिमिटिंग इन लिमिटेशन इन अगरिकल्चर जो इस प्रॉब्लम को सौल कर पाया है में इसकी फॉर इमेडियेट और लॉंग स्टे इस आईसे आर चैलेंग और लॉंग स्टेट अगरिकल्चर इंवर्स्टीज तीनों को यह वार्ड दिये गये और इसकी किमत भी 10 लाग उपे रखी गई थी नेक्स्ट है चाधरी देवीलाल आउटस्टेंडिंग और इंडिया कोडिनेटेटर रिसर्च प्रजेक्ट आवा इस कोड़िटिंग सेंटर जो एसी एर पी के अंडर में काम कर रहे हैं और उसके जो कोड़िटीज है उनको तीन लाग रुपे की अवार्ड दिया गया नेक्स्ट है जवाडलाल नेरू आवार्ड फोर पीजी आउटस्टेंडिंग डॉक्ट्रेट डॉक्ट्रेट इस एक इस एक तीन अवाड़ सो 50,000 तो यह उन लोग को दिया गया जिनों जिन्हेंने की बहुत हाई सच की और डॉक्ट्रल पंजाब राओ देश्मुख आउटस्टेंडिंग साइंटिस्ट अवार्ड तो यह वीमेंस के लिए जो पंजाब राओ देश्मुख दिया गया और नेक्स्ट फ्रसंतराओ नाइक आवार्ड पोर अऊटस्टेंडिंक रिसर्च अप्लिकेशन इन ड्राइलेंड साइले за जिन्हें विर्केन के रपार्मिंग किया और प्सकीमत 1,200 रुपे नेक्स्ट है जगजीवन राम अभीनव किसान पूर्सकार या जगजीवन राम इनोबेटिव फार्मर अवार्ड नेशलेड और जोन ये नेशनल लेवल पे और जोनल लेवल दोनों पे दिया गया और ये क्यों दिया गया और आउटसेंडिंग कंट्रिबिशन ओफ फार्मर्स को दिया गया जिन्होंने की जो नए टेक्नोलोजी है या जो भी डवलमेंट नहीं होरे इनको अड़ॉप्ट किया और उस इंप्रूवड टेकनोलोजी का यूज किया और अपनी इंकम को इंक्रीज गया नेस्ट है एंजी रंगा फ्रमर अवार्ड फॉर डिवर तो यह भी फर्मर को दिया गया जिननों की इन्नोवेटिव फर्मर फोर डिवर्सिटिफाइड अग्रिकल्चर वन एन्मोर अवार्ड ओफ वन लाइप रुपे पंडित दीन द्याल उपाद्या अंतदया करशीपूर्षका दोजाल सत्रह यह भी दोनों लेवल पे दिया गया नेशनल और जोनल लेवल दोनों पे दिया गया दा कंट्रिबूशन सोफ मार्जिनल स्मॉल एंड लेंड्स लेंड्लेस फर्मर फोर डवलपिंग सस्टेवल इंटीगरेटेड मॉडल सफ और फार्मिंग तो इन लोग को दिया गया नेक्स्ट हाल्दर अवार्ड फोर इस लाग रुपे का नाम था नेक्स्ट चौदरी चर्ण सिंग अवार्ड फोर एक्टलेंस इन जेनलिजम इन अग्रिकल्चर रिक्ल्चर रिसर्च और डेवलेमेंट तो जो जनरल्स या प्रिंट मीडिया इसको बढ़ावा देने में काम कर रहा है तो उनको भी एस शिक्स अवार्ड दिये गया फकरुदीन अली एहमद फोर अट्स्टेंडिंग रिसर्च इन ट्रैबल फार्मिंग सिस्टम यह भी वन लाग दिया गया नेक्स्ट भारत रतर्ण डक्टर सी सुबरमन ने अवार्ड फोर अट्स्टेंडिंग टीचर्स वन लाग रुपे यह टीचर जोर्नल एंड लेशन लेवल तो हेल्दी कंप्टिशन के अधार पर दिया गया नेक्स्ट डॉक्टर राजंदर परसाद पुर्सकार फोर टेकनिकल बुक्स इन हिंदी इन अग्रिकल्चर एंड एलाइड सांसिस तो यह वाला अवार्ड जो है डॉक्टर राजंदर उनके लिए अवार्ड था नेक्स्ट है रफी एहमद किडवाई अवार्ड फोर अउस्टेंशन रिसर्च इन अग्रिकल्चर साइंसेस में दिया गया नेक्स्ट है स्वामी सहाजनंद सरसवती अउस्टेंड इक्स्टेंशन साइंटिस्ट दोजा सुला तो यह उन लोग को दिया गया जो आउस्टेंश साइंसेस्ट के रूप में अडइनटिफाई किया गया नेक्स्ट है नासी आई सी अओ़ इस अग्र आवार्ऊड फोर इनोवेशन और रिसर्च ऑन फाम 2020 वार्फ फार्म इंप्लिमाले टो रिसर्च करें उन लोग को साथ और यह मैं ली उन ल लिक्स के अधार पे या उसकी आम लेंद या जो भी उसकी अर्गनोमिकली उसके लिए शूटेबल नहीं है तो जो विमेंस के लिए बना रहे हैं यह बनाया यह उन लोग के लिए दिया गया है नेक्स्ट है हरियोम आश्रम ट्रस्ट अवार्ड फूर्दा बेनेमन तूथाज सब्सक्राइब यह उन लोग को दिया गया है जो लॉंग टर्म की प्रॉब्लम को सौल कर पाए हैं नेक्स्ट है अड्मिनिस्टेटिव आवार्ड 2016 कैश अवार्ड स्कीम फोर अड्मिनिस्टेटिव टेक्निकल सपोर्टिंग केटेगरी एम्प्लाइज ओफ आइस एर्स इ यह उन लोग को दिया गया जो की एड्मिनिस्टेटिव काम में अपना एक्प्लेंस दे पाए तो यह तो थे कुछ आवार्ड जो आईसे आवार्ड ने डिफरेंट इंस्ट्यूशन में उनकी आउटस्टेंडिंग परफॉर्मेंस के लिए डिफरेंट एरियाज में टीचर को प्रोफेसर को साइंटिस्ट को यह जो भी उसके रिकूर्टेड परसंद थे उन सबको आउस्टेंडिंग अवार्ड दिये उनकी परफॉर्मेंस के लिए इन सब के बारे में हम देखा तो उम्मीद करता हूँ आपको यह लेक्चर प्रसंद आया होगा अगर आपको यह तो प्लीज अपने दोस्तों में शेर करें और अपने कमेंट कर के जुरूर बताएं अगर आप में इसमें कोई भी डिफ्ल्टी क्यल करते हैं तो प्लीज को लाइक नहीं किया है तो प्लीज आप उसे भी लाइक करें र जोइन करें thank you for watching